Hey guys, कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi 13c 5G के smart call settings के बारे में। आज की इस वीडियो में आपको इस फ़ोन की smart call settings बताने वाला हूं। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys, without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर आपको करना क्या है, डायलर पे जाना है। सबसे पहले आपको डायलर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप कोई भी नंबर डायल करना चाहते हैं, जैसे कि आप अगर आप चाहते हैं पाँच नंबर प्लस करके रखूँ तो मेरा एक किसी का भी नंबर लग जाए, जैसे कि पापा का नंबर लग जाए, तो आपको करना क्या है, यहाँ पर क्लिक करना है, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपके नंबर आ जाते हैं। कोई भी नंबर एक आपको सेट कर देना। तो अभी मेरे फ़ोन में कोई नंबर नहीं है, बट यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे वो नंबर सेट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर जाना है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप किसी भी नंबर की कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं ऑटोमेटिक, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको रिकॉर्ड कॉल ऑटोमेटिकली इसे ऑन कर देना है। जैसे आप इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पर सभी नंबर की कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाती है। और यहाँ पर सिलेक्टेड नंबर पे जाएंगे तो यहाँ पर कुछ सिलेक्ट कर सकते हैं नंबर, जैसे कि लिस्ट में जाएंगे तो यहाँ पर सभी नंबर आ जाते हैं और उसे प्लस कर सकते हैं। और सभी नंबर की कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो ऑल पर क्लिक कर देंगे तो ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग हो जाती है। ओके, तो यहाँ से बैक चले जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है इनकमिंग कॉल सेटिंग्स, इस पर क्लिक करना है। तो सबसे पहले यहाँ से अगर आप इस ऑप्शन को ऑन कर देते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, जब भी आपके पास कोई भी कॉल आती है, रिंग बजती है और आपने फ़ोन को उल्टा कर दिया या फिर यहाँ से इस फ़ोन की इसे कवर कर दिया तो आपकी रिंगटोन बंद हो जाती है, म्यूट हो जाती है। ओके, नेक्स्ट यहाँ से आपको इसे ऑन कर देना है। तो इससे क्या होता है, यहाँ पर जब भी आपके पास कोई भी कॉल आती है तो यहाँ पर इनकमिंग कॉल की, तो यहाँ पर जैसे ही आप कान के पास फ़ोन को ले जाएंगे तो यहाँ पर क्यूट हो जाती है, मतलब कि फ़ोन की रिंगटोन बंद हो जाती है। उसके बाद यहाँ से इसे ऑन कर देंगे तो क्या होता है, जब भी आपके पास कोई भी कॉल आएगी तो रिंगटोन पहले धीरे बजेगी, उसके बाद इंक्रीज होती चली जाएगी, तेज़ होती चली जाती है। ओके, उसके बाद इस ऑप्शन को अगर ऑन कर देंगे तो जब भी आपके पास कोई भी कॉल आती है तो आपकी फ्लैश लाइट ब्लिंक करना स्टार्ट कर देती है। जैसे कि यहाँ पर आपकी फ्लैश लाइट इस तरीके से ऑन ऑफ होती रहती है अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करते हैं तो। उसके बाद अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करते हैं तो यहाँ पर आपका ये मिल जाता है प्रोक्सिमिटी सेंसर। तो इसे ऑन करते हैं तो क्या होता है, जब भी आपके पास कोई भी कॉल चल आ रही है या फिर चल रही है तो जैसे आप कान के पास फ़ोन को ले जाएंगे तो यहाँ पर स्क्रीन ऑफ हो जाएगी और कान के पास से फ़ोन को ले जाएंगे, हटा लेंगे तो ऑटोमेटिकली स्क्रीन ऑन हो जाती है। ओके, इस तरीके से। बाकी यहाँ से अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो क्या होता है, जब भी आपके पास कोई भी अननोन नंबर से कॉल आती है तो पहली रिंगटोन आपके पास नहीं आती, पहली रिंगटोन म्यूट हो जाती है अननोन नंबर की। इसे ऑफ कर देंगे तो अननोन नंबर की भी रिंगटोन आपके पास आएगी और बाकी ऑफ इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पर अननोन नंबर की कॉल की रिंगटोन पहली रिंगटोन नहीं आएगी, उसके बाद रिंगटोन बजेगी। बट ऑफ करेंगे तो अननोन नंबर की रिंगटोन आपके पास मतलब बजेगी एकदम से। ओके, पहली रिंगटोन भी और दूसरी भी। ओके, तो यहाँ से इसे कर सकते हैं अपने अपने डिवाइस में। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है ऑटो आंसर, तो यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से इसे ऑन करना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको सेकंड हटा देना है। ओके, सेटिंग से अगर आप चाहते हैं फाइव सेकंड टेन सेकंड लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं लगा सकते हैं, या फिर नो डिले कर देंगे तो जीरो सेकंड में एकदम से आपकी कॉल रिसीव हो जाती है। अगर ऑलवेज पर कर देंगे तो यहाँ पर आपका फ़ोन रखा हुआ है तब भी यहाँ पर आपकी कॉल रिसीव हो जाती है ऑटोमेटिकली। या फिर अगर आप ओनली हेडसेट पर कर देंगे तो यहाँ पर जब भी आपके फ़ोन में ईयरफोन लगी होगी तब आपका यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगा, या फिर ईयरफोन नहीं लगी होगी तो ऑटोमेटिक आंसर नहीं होगा। ब्लूटूथ ओनली पर कर देंगे तो यहाँ पर जब भी आपके फ़ोन में ब्लूटूथ कनेक्ट होगी तो यहाँ पर आपका कॉल रिसीव हो जाएगा ऑटोमेटिकली बिना फ़ोन को छुए। और यहाँ पर अगर आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो जब भी आपके फ़ोन में ब्लूटूथ या फिर ईयरफोन कनेक्ट है तो ऑटोमेटिकली आपका आंसर हो जाता है, बिना फ़ोन को उठाए, बिना जेब से निकाले आपकी कॉल रिसीव हो जाती है। ये आपकी बाइक पर काफ़ी काम देता है, या फिर गाड़ी चला रहे हैं तब आपको ये काफ़ी काम देता है। तो आप इसे ऑन कर दें। यहाँ से आप टाइम लगा सकते हैं पाँच सेकंड या तीन सेकंड या फिर दस सेकंड, जो भी आप लगाना चाहें। ओके, तो यहाँ से इसे बैक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है एडवांस सेटिंग्स, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डायल पैड टच ट्यून मिल जाती है, तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको ट्यून चेंज करना है। जैसे कि यहाँ पर डिफ़ॉल्ट है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पियानो की मिल जाती है। सबसे पहले तो आपको इसे ऑन करना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर पियानो की पे कर देंगे तो यहाँ पर आपकी क्या होती है, एक ट्यून आती है वो पियानो जैसी, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो ये वाली ट्यून आपकी बजती है जब भी आप कोई नंबर डायल करते हैं तो। ओके, तो यहाँ से भी बैक करते हैं। उसके बाद सेटिंग्स पर जाते हैं और यहाँ से एडवांस सेटिंग्स पर जाते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपको क्विक डायल मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ से किसी भी नंबर पर सेट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया एक बार। यहाँ पर अगर दो नंबर पे कोई नंबर, तीन नंबर पे सेट करते हैं, जैसे कि यहाँ पर तीन नंबर पे जाते हैं तो यहाँ पर एक नंबर सेट कर देंगे तो यहाँ पर डायलर में हम तीन नंबर को प्रेस करके रखेंगे तो ऑटोमेटिकली वो नंबर लग जाता है। तो यहाँ पर इन नंबर्स पर आप सेट कर सकते हैं, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इन पर किसी पर भी एक नंबर आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से बैक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको रीडायल ऑटोमेटिकली, अगर आप इस ऑप्शन को ऑन कर देंगे यहाँ से, तो जैसे ही अगर आपने किसी का नंबर लगाया और वो बिजी है तो ऑटोमेटिकली उसका नंबर दोबारा से डायल होता चला जाएगा, दोबारा दोबारा डायल होता रहेगा। तो आप इस ऑप्शन को ऑन कर देंगे तब, अगर बिजी है दूसरा नंबर तो यहाँ से ये रीडायल होता रहता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिस कॉल रिमाइंडर, यहाँ से मिस कॉल अगर आप चाहते हैं कि किसी ने आपको मिस कॉल की और आपने उसे रिसीव नहीं किया, मतलब कि कोई कोई कॉल आई और आप उसे रिसीव नहीं कर पाए तो मिस कॉल हो जाती है। ओके, तो मिस कॉल हो जाती है, तो यहाँ से आप रिमाइंडर रिमाइंडर लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर One time, two times, five times, ten times, मतलब कि आप टू टाइम कर सकते हैं कि अगर आपके पास कोई भी मिस्ड कॉल हो गई है तो यहाँ पर दो बार आपको रिमाइंडर हो जाए, दो बार आपको पता चल जाए कि हाँ आपके पास कोई भी कॉल आई भी है किसी की। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है vibration, vibrate when your call answered. अगर आप इसे क्लिक करेंगे, यहाँ पर नॉर्मल कर देंगे तो क्या होता है कि जब भी आपके पास कोई भी कॉल आती है तो और आपने रिसीव की तो तुरंत आपका फ़ोन वाइब्रेट होता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है कॉल वेटिंग नोटिफिकेशन। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर प्ले नोटिफिकेशन साउंड कंसिस्टेंटली। ओके, तो यहाँ पर इससे क्या होता है कि जब भी आपके पास कोई भी कॉल चल रही है और दूसरी कॉल आ रही है तो यहाँ पर आपकी रिंगटोन एक आपको यहाँ पर पता चलती रहती है, धीरे धीरे यहाँ पर एक टोन बजती रहती है आपके डिवाइस में। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है क्विक रिस्पॉन्स। इस पर क्लिक करना है, यहाँ से इसे ऑन कर देना है। तो इससे क्या होता है, अगर कभी आप कहीं मीटिंग में हैं या फिर कहीं भी बिजी हैं और आप रिसीव नहीं करना चाहते हैं कॉल को, तो आप यहाँ से एक मैसेज छोड़ सकते हैं, can not talk now, call me later, या I will call you right back. Okay, मैं वापस करूँगा। या फिर आप चाहते हैं जैसे कि मैं कॉलेज में हूँ या फिर मैं मीटिंग में हूँ वो, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इस मैसेज पर क्लिक करना है एक पर किसी पर भी, और उसे यहाँ पर डिलीट करना है और यहाँ पर आपको लिख लेना है कि मैं कॉलेज में हूँ या फिर ऑफिस में हूँ, बैंक में हूँ, मैं कॉलेज कॉलेज में हूँ। ओके ओके कर देना। तो यहाँ से क्या होता है, जैसे आपके पास कोई भी कॉल आती है तो एक मैसेज का ऑप्शन आता है, मैसेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस मैसेज को टाइप कर देंगे। टाइप करना नहीं है, उस बस मैसेज पर क्लिक करना है और ये मैसेज ऑटोमेटिकली उस बंदे के पास पहुँच जाता है। तो वो समझ जाता है कि हाँ आप कॉलेज में हैं या फिर बैंक में हैं। ओके, इस तरीके से यहाँ पर एक सेट कर लेना है आपको। जहाँ भी आप ज़्यादा बिजी रहते हो तो आपको ये टाइप करने की ज़रूरत नहीं रहती है। क्विक रिस्पॉन्स मतलब कि तुरंत से आपका मैसेज पहुँच जाता है। या फिर जैसे ही आप यहाँ पर button show button for ending call, यहाँ पर ये मैसेज लिखा हुआ था होता है, तो यहाँ पर मैसेज आप तुरंत भेज सकते हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको ये मिल जाते हैं call bearing call ID, caller ID और फिक्सर डायल नंबर। तो ये आपके जब ऑन होते हैं जब यहाँ पर आपके फ़ोन में सिम कार्ड होता है। तो अभी हमारे फ़ोन में सिम कार्ड नहीं है तो यहाँ पर ये ऑप्शन ऑफ है। तो यहाँ से बैक करते हैं। उसके बाद यहाँ से अगर आप कॉल को फॉरवर्ड करना चाहते हैं किसी दूसरे नंबर पर, तो यहाँ पर कॉल फॉरवर्ड सेटिंग है, यहाँ से आप किसी भी नंबर पर कॉल को फॉरवर्ड कर सकते हैं। बट अभी हमारे इंटरनेट यहाँ पर इस फ़ोन में नहीं चल रहा है, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि हमारे फ़ोन में सिम कार्ड नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये दोनों ऑप्शन ऑफ हैं। ओके, तो यहाँ से आप ये ऑप्शन ऑन कर सकते हैं। बाकी आप कॉलिंग कॉल वेटिंग का ऑप्शन यहाँ से ऑन कर देना। इससे क्या होता है कि आपके पास कोई भी कॉल आती है एक नंबर पर और दूसरी कोई दूसरा बंदा भी लगा रहा है, तो आपको यहाँ पर वेटिंग में उस बंदे को भी पता चल जाए कि हाँ वेटिंग में है, और आपको भी यहाँ पर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। Okay so guys I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ से वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर देना। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।